सभी को मेरा नमस्कार। आज का वीडियो जो मैं लेके आया हूँ उसमें Principle of Homogeneity in dimension, dimension में जो है Principle of Homogeneity क्या है उसको लेकर आया हूँ। तो Principle of Homogeneity यहाँ लिख देता हूँ मैं, Principle of Homogeneity क्या चीज़ है। In case of we are discussing the dimension, हम क्या पढ़ रहे हैं, dimensions पढ़ रहे हैं। और Principle of Homogeneity जो हमारा क्या है, in any physical relation, in any physical relation or equation, the dimension of each term are same. Principle of homogeneity says that in any physical relation or equation, the dimension of each term are same. अब इसका मतलब क्या है, जैसे एक मैं लीनियर मोशन की इक्वेशन यहाँ पे ले लेता हूँ, b is equal to u plus a t। क्या है, b is equal to u plus a t। B क्या है, final velocity of the body, u is the initial velocity, a is the acceleration and t is the time taken. अगर कोई बॉडी जो है इनिशियल वेलोसिटी u से स्टार्ट करती है और एक्सेलरेशन a प्रोड्यूस होता है एट टाइम t, तो फाइनल वेलोसिटी जो है उसकी क्या होगी, ठीक है, तो उसे कहते हैं हम लीनियर इक्वेशन है b is equal to u plus a t, ठीक है। तो इसमें क्या है, तीन टर्म जो है इन्वॉल्व हो जाते हैं। कौन कौन सी तीन टर्म्स हैं इसमें, तीन टर्म्स है, v है, u है, a t है, ठीक है। तो तीन टर्म्स जो है कौन कौन सी हैं इसमें, पहली टर्म है v, दूसरी है u और तीसरी टर्म क्या है हमारे पास a t है। तो जो डायमेंशनल, आ, प्रिंसिपल है Homogeneity का वो कहता है कि हर एक फिजिकल क्वांटिटी के लिए डायमेंशन बराबर होते हैं। तो बी के डायमेंशन लिखेंगे हम वेलोसिटी की, velocity is equal to M zero L T minus one. ठीक है, ये किसके डायमेंशन आ गए आपके पहली टर्म के। इसे हम पहली टर्म यहाँ कह देते हैं, इसे दूसरी टर्म बोल देते हैं, और ये तीसरी टर्म जो है यहाँ पे पहली टर्म के हमारे पास डायमेंशन लिख दिया हमने। दूसरा है u, u is also the velocity, it is initial. तो dimension is silent about the final velocity, about the initial velocity. वो वेलोसिटी बताता है, वो नहीं बताता कि फाइनल वेलोसिटी है कि इनिशियल जो वेलोसिटी है। ड्रॉबैक है, लिमिटेशन है, जिसे हम बाद में स्टडी करेंगे। तो इसका भी M L T minus one, again dimension are same. Third जो क्वांटिटी है ए टी, ए टी, तो ए टी क्या, ए क्या है, एक्सेलरेशन है, टी टाइम। तो एक्सेलरेशन क्या होते हैं हमारे पास, M zero L T minus two into T, तो क्या बन जाएगा ये M zero L T minus one, ये हमारे पास थ्री आ गया। तो वन, टू और थ्री इनसे हम कंक्लूड करते हैं कि the dimension of each term involve in an equation और एक्सप्रेशन आर सेम। तो डायमेंशनली क्या हो गए, ये सारे तीनों के तीनों बराबर हो गए। तो इसे बोलते हैं Principle of Homogeneity कि dimension of each term are same. क्या हो गया, dimension D I M, dimension of each term are same. तो ये क्लियर हो जाना चाहिए आपको कि what are the, uh, various dimensions, और हर टर्म के लिए अगर ये हर टर्म के लिए डायमेंशन ठीक होते हैं, बराबर आ जाते हैं, तो डायमेंशनली इक्वेशन करेक्ट है। ठीक है, करेक्टनेस में भी हम इसे चेक करेंगे। यूज जो है, यूजेज ऑफ या एप्लीकेशन ऑफ डायमेंशन एनालिसिस, वहाँ भी इसे हम करेंगे। ठीक है।